Hello students, welcome to mind nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। चलो स्टार्ट करते हैं pharmacology में जो हम लोग पढ़ रहे थे कीमोथेरेपेटिक एजेंट, उसमें अपना नेक्स्ट लेक्चर जिसमें हम पढ़ने वाले हैं anthelmintics, है ना। हेलमिंथ क्या होते हैं बेटा? हेलमिंथ, ये जो टर्म है हेलमिंथ, है कि हेलमिंथ होता है, टी एच होता है करके, इसका मतलब होता है कीड़े, वॉर्म जो हमारे पेट में पाए जाते हैं, उनको रोकने वाले। और antimalarial, anti malarial के लिए कुछ नहीं करना है। अगर आप फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री का जो d pharm फर्स्ट ईयर का उसका लेक्चर अच्छे से याद है तुम लोगों को, वो याद है अच्छे से, तो यहाँ पर तुम्हारा बड़ा आसान हो जाएगा मलेरिया वाले ड्रग में, ठीक है। तो एंटी हेलमिंथिक कीड़े होते हैं, तरह तरह प्रकार के कीड़े होते हैं बेटा, गोल भी होते हैं, थोड़े से चपटे वाले भी होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के कीड़े होते हैं, तो उनके लिए अलग तरह की दवाइयां हैं। तो एंट हेलमिंथिक कुछ और नहीं है, these are the drugs that kill, क्या कर रही है, मार रही है। वर्मीसाइड, वर्म मतलब कीड़े, वर्म ये टर्म याद कर लेना, क्वेश्चन आ सकता है। वर्मीसाइड्स है ना, वो बोलेगा अल्बेंडाजोल इज वर्मीसाइड, तो वर्मीसाइड, वर्म मतलब कीड़ा होता है। और एक्सपेल, एक्सपेल मतलब जो बाहर निकाल दे, बाहर निकालने के लिए टर्म होता है वर्मी फ्यूज। बाहर निकालने का मतलब क्या होता है, कई बार देखा होगा कीड़े कुछ मर जाते हैं और कई बार जिंदा कीड़े बाहर निकलते हैं पॉटी के रास्ते से, ठीक है। तो या तो वो बाहर ढकेलेगा, पेट में ऐसी गर्मी ऐसा माहौल पैदा कर देते हैं कि वो वहां रहना उनके लिए क्या होता है, मुश्किल हो जाता है, फिर वो बॉडी से बाहर निकलते हैं, ठीक है। इन्फेस्टिंग एल हेलमिंथिक, इन्फेस्ट करने का मतलब होता है बेटा कि जिंदा आप किसी के ऊपर रह रहे हैं, ठीक है ना। तो ओवरऑल कीड़ों को मारने की दवा है ये। क्लासिफिकेशन की बात करें, for round worm, hook worm, pin worm, variety of कीड़े। एक राउंड वॉर्म होता है, एक हुक वॉर्म होता है, एक पिन वॉर्म होता है, एक विप वॉर्म होता है, ट्राइकेनेलिया स्पाइरलिस होता है, एक टेप वॉर्म होता है पतला चपटा ऐसा, और एक हाइडाटिड डिजीज होती है। तो ये तुमको याद रखनी है, ठीक है। For thread worm, for filariasis, filaria हाथी पैर जो मोटा हो जाता है, ठीक है ना। तो अलग अलग प्रकार के कीड़े हैं जो हमारी बॉडी में रहते हैं, उन सब के लिए अलग अलग प्रकार की क्लासिफिकेशन हो गई है। तो ये क्लासिफिकेशन किसके आधार पर है, टाइप ऑफ वॉर्म, ठीक है। तो ये सबसे कॉमन, सबने मेरे ख्याल से आज नहीं तो कल कभी ना कभी खाया भी होगा, अल्बेंडाजोल, ठीक है। अब मेबेंडाजोल भी आता है, पिप्राजीन, ये कॉमन से हैं। देन अगर हम बात करें, इसमें भी अल्बेंडाजोल आता है, मेबेंडाजोल आता है, आइवरमेसेटिन, ये बड़ा कॉमन चल रहा है आजकल, आइवरमेसेटिन, अल्बेंडाजोल, तो सब में ही है। लगभग देखो अल्बेंडा जहां ना कॉमन है ना तो एक साथ कर लोगे, यहाँ पे क्लासिफिकेशन को छोटा कर लोगे। कैसे छोटा कर सकते हो, इसमें ये दो नाम भी डाल दो, ये नाम भी डाल दो, अल्बेंडाजोल, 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 तो कॉमन क्या हो गया यहाँ पर, अल्बेंडाजोल लिख करके कौन कौन से वॉर्म में ये काम कर रहा है सबका लिख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे अल्बेंडाजोल आ गया, यहाँ पे ले हो, सब बहुत आसान हो गया। अल्बेंडाजोल, अल्बेंडाजोल सबके लिए ही है, ठीक है। उसके अलावा आइवरमेसेटिन, ये कॉमन हो गया। तो मैंने बेटा हमेशा कहा है, अगर मेरे फर्स्ट ईयर का लेक्चर देखते रहे हो तो मैंने हमेशा कहा बेटा लकीर का फकीर नहीं बनना है कि बिल्कुल टीचर ने पढ़ा दिया छाप से चले जा रहे हो। थोड़ा कॉमन सेंस लगा लोगे तो पढ़ाई बहुत आसान हो जाती है, ठीक है। Albendazole, mebendazole, albendazole, mebendazole, albendazole, mebendazole.
Mebendazole, mebendazole, albendazole, mebendazole, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो पढ़ाई को आसान बना के पढ़ना है। क्लासिफिकेशन तो इसकी यही याद हो रही होगी तुमको, केवल कीड़े याद करने कौन कौन से होते हैं, डोज और इंडिकेशन, अब ये तो आसान पार्ट आ गया, ठीक है। तो हम सबको पता है, अब सबको पता है, इंडिकेशन यहाँ साफ साफ मेंशन है, इसके लिए, इसके लिए, इसके लिए, अल्बेंडाजोल सबके लिए, ठीक है ना। तो मेबेंडाजोल राउंड वॉर्म के लिए है, हुक वॉर्म के लिए है, व्हिप वॉर्म के लिए 100 M G twice a day, pin worm Enterobius P कहते हैं इसको हम लोग, 100 एम जी सिंगल डोज दी जाती है, ठीक है। अल्बेंडाजोल एस्कैरियासिस, हुक वॉर्म, एंट्रोबियस सबके लिए है, मतलब यहाँ पर तो किसके लिए इस्तेमाल हो रहे हैं वो वॉर्म ऊपर दिए ही हुए हैं इंडिकेशन, और आगे उसकी डोज 400 एम जी है, किसी की 100 एम जी है, कोई ज़्यादातर बीडी है, अल्बेंडाजोल सिंगल डोज दी जाती है, सिरप के फॉर्म में भी आते हैं, तमाम चीज़ें हैं, ठीक है। तो कोई भी दो चार अपनी डोज याद कर लोगे, इसमें कुछ ज़्यादा कुछ खास है नहीं। Di ethyl carbamazine citrate D C A full form याद कर लोगे। माइक्रोफिलेरिया साइडल, साइडल एक किलर है ये, ठीक है ना, किल करता है ये। देन आइवरमेक्टिन हो गया, okay. Treatment of onchocerciasis and strongyloidiasis, ठीक है ना, ये सब क्या इंडिकेशंस हैं। निकोलोसमाइड, ठीक है, इसमें कुछ आगे है नहीं। Again cestodes infesting main cestode variety of जो वॉर्म है हमारे पास, ठीक है, Taenia saginata, Taenia solium, Diphyllobothrium latum and Hymenolepis nana, दुनिया भर के अलग अलग वैरायटी ऑफ कीड़े हैं बेटा, वो तुम्हें याद करने हैं कौन सा किसके अंदर इस्तेमाल हो रहा है, ठीक है ना। देन प्राजिक्विंटल, टेपवॉर्म, न्यूरोसिस्टिसर्कोसिस, उसमें भी इस्तेमाल होता है, ठीक है। तो इंडिकेशन इसमें क्या है, मैंने साथ साथ में पूरा पढ़ना पड़ेगा आप लोगों को, ठीक है, पूरा पूरा आप लोगों को पढ़ना पड़ेगा क्या है, कौन सी दवा किसमें इस्तेमाल हो रही है और क्या डोज है, वो सब दे रखा है। ट्राइकोमोनो, ट्राई, ट्राइकोनोसिस हाइडेटिड डिजीज, मेबेंडाजोल के तीन वो हैं, या फिर क्या करोगे तुम लोग यहाँ पर, ये जितने भी वॉर्म है या बीमारियां उनको अलग छांट के लिख लो, उनको अलग कर लो और डोज अलग कर लो, तो ये, ये इंडिकेशंस हो जाएंगे, दीज आर द इंडिकेशन, ये अलग हो जाएंगे और डोज हमारी अलग हो जाएगी जैसे हम करते आ रहे हैं। फिलहाल मैंने दवाइयों के साथ यहाँ लिख दी है क्योंकि थोड़ा सा जरूरी है, इसमें तुम अल्बेंडाजोल का तो अलग से पक्का याद कर लोगे, अल्बेंडाजोल का, मेबेंडाजोल का और एक आइवरमेक्टिन है इसका, ये तीन अलग से पक्का याद कर लोगे किस किस में इस्तेमाल हो रहे हैं, कितनी डोज इस्तेमाल हो रही है। क्लियर है बातें? आगे आते हैं। कॉन्ट्राइंडिकेशन वही है, allergy to drug, pregnancy, lactation, renal and hepatic disease और सीवियर डायरिया या माल नरिशमेंट हो रखा हो तो उस केस में इसको बड़ा ध्यान से दिया जाता है। क्लियर है बातें?
ओके, तो ये हमारे पास एंट हेलमिंथिक हो जाता है। antimalarial ये भी बड़ा आसान है, अगर मैंने कहा फर्स्ट ईयर का कवर है तो क्लासिफिकेशन करने की जरूरत है ही नहीं, वही वाली क्लासिफिकेशन है यहाँ पर, है ना। Four amino quinolines, biguanide, sulfonamide, sulfones, amino alcohol, quinoline, methanol, diamino pyrimidine, antibiotics हैं कुछ, नेप्थोक्विनोन है, ठीक है ना। तो ये वही वाली क्लासिफिकेशन है, लंबी चौड़ी क्लासिफिकेशन है, तो ये याद अगर उस टाइम वाली हो तो वही लिख देंगे यहाँ पर, और कुछ नहीं करना। तो इसका मेन काम क्या है antimalarial का? प्रोफाइलैक्सिस। प्रोफाइलैक्सिस मतलब रोकथाम। अगर आप किसी मलेरिया वाले जगह पर जा रहे हैं तो आप पहले से ही दवाइयां खा के जाते हैं जिससे कि आपको वहां मलेरिया ना हो। ट्रीटमेंट इलाज करने के लिए और prevention of relapses of malaria. Prevention relapse, relapse मतलब बीमारी तो ठीक हो जाती है लेकिन फिर बैक आ जाती है, that is called relapse. तो घूम फिर के वही सारी बातें हैं, पढ़ी पढ़ाई बातें आ रही हैं, बस अब क्या है मेन चीज याद करना है, जो कि सबसे मुश्किल काम लगता है, बैठो रटो बैठ करके, है ना, कोई बात नहीं। अच्छा इसमें सारी ड्रग्स एक साथ याद ना हो तो एक दो, मतलब कितनी है आप काउंट करें, एक, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह हैं, तो एक एक दो दो करके याद करेंगे। जैसे क्लोरोक्विन का याद कर लेंगे, ठीक है, मेफ्लोक्विनोन का याद कर लेंगे, प्रोगुआनिल का याद कर लेंगे, पायरीमिथामाइन, क्विनिन सभी इंपॉर्टेंट है, प्राइमाक्विन, ठीक है, यहाँ पे ठीक है, आर्टिसुनेट, ये जो ट्रिक मारी है इनकी तो पक्के से याद कर लेंगे क्लासिफिकेशन, बाकी एक आध छूट भी जाएगा तो फर्क नहीं पड़ेगा ज़्यादा। लेकिन बेटा मैं फिर कहता हूँ, ये जो मैं बातें करता हूँ छुड़वाने के लिए कि इतना पढ़ लो, ये उन बच्चों के लिए है जो किसी वजह से नहीं पढ़ पाते हैं या नहीं पढ़ पा रहे हैं। बात बाकी जो अच्छे नंबर चाहिए इनको वो पूरा पूरा पढ़ें, ठीक है ना। मेरा कहना, मेरी पढ़ाई से ये मतलब ना निकला यार सर ने तो कह दिया इतना कर लो, ये उन बच्चों के लिए बोलता हूँ जो किसी वजह से नहीं पढ़ पाते हैं या नहीं पढ़ पा रहे हैं। बात समझ में आ रही है? डोज, अब डोज क्लोरोक्विन, क्लोरोक्विन फॉस्फेट ढाई सौ एम जी, डेढ़ सौ एम जी, ठीक है ना। और then amidaquinone dose treatment of acute attack of malaria पच्चीस से पैंतीस एम जी। अब ये मत लिखो कि एक्यूट अटैक है कि नहीं है, जो लोग याद कर सकते हैं उनके लिए ठीक है, उनकी केवल डोज याद कर लो, ठीक है ना। अब यहां पर क्या है, तुमको पूछा जा सकता है कि वाइवैक्स के लिए क्या ट्रीटमेंट चलेगा। जैसे कि हम लोगों ने टीबी के केस में पढ़ा था, तो ये वाइवैक्स का ट्रीटमेंट है, ठीक है। ये क्लोरोक्विन सेंसिटिव फैल्सीपेरम मलेरिया, ठीक है, क्लोरोक्विन नहीं दे सकते हैं, सेंसिटिव है, और फैल्सीपेरम, फैल्सीपेरम में क्लोरोक्विन अच्छा काम करता है, ठीक है। अब क्लोरोक्विन रेजिस्टेंट हो गया है, फैल्सीपेरम मलेरिया है, तो ये क्या है हमारे पास डोज है। तो आप वाइवैक्स ये पक्का याद कर लें, कोई एक वाइवैक्स मलेरिया, ठीक है, ओवेल के लिए, वाइवैक्स, ओवेल और मलेरिया तीनों के केस में हम याला डोज चला सकते हैं। Chloroquine छह सौ M G followed by three hundred M G after eight hour and then for next two days ठीक है, प्लस प्राइमाक्विन 15 mg daily into 14 days, फिर 14 दिन के लिए चलती है ये, ठीक है ना। तो क्लोरोक्विन 600 mg देनी है, उसके बाद 300 mg देनी है आफ्टर 8 आवर, पहले 600 mg फिर 300 mg and then for next 2 days, फिर अगले 2 दिनों के लिए देनी है, ठीक है। फिर प्राइमाक्विन भी 15 mg daily देनी है 14 दिन के लिए। बात समझ में आ रही है? तो इस तरीके से डोज तुम्हें याद रखनी है। In occasional case of chloroquine resistant, हम क्लोरोक्विन दे रहे हैं और क्लोरोक्विन के लिए क्या हो गया, मलेरिया रेजिस्ट कर गया है, मर नहीं रहा उससे, तब हम क्यूनिन 600 mg देंगे 8-8 घंटे पर 7 दिनों के लिए, प्लस डॉक्सीसाइक्लिन 100 mg देंगे 7 डेज, और क्लिंडामाइसिन 600 mg 12-12 घंटे पे 7 दिनों के लिए, प्लस प्रीमाक्विन एज अबव, जैसे ये दे रखी है। समझ रहे हो ना? तो एटलीस्ट ये एक पक्का याद कर लोगे, आ सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है। तो ट्रीटमेंट ऑफ अनकॉम्प्लिकेटेड मलेरिया का यहाँ पे जिक्र दे रखा है, तो कोई भी तीन है हमारे पास, ए बी सी याद कर लोगे बेटा, अच्छा है ये, ठीक है। कोई मलेरिया हुआ, टीबी हुआ, इनके बारे में पूरी फुल नॉलेज होना जरूरी है आप लोगों को। तो ये तो मैं कहूंगा पूरा याद कर लो, ज्यादा बेटर है। क्लियर है बातें? Then treatment of uncomplicated P vivax, हम लोग यहाँ पे हम लोगों ने किसकी बात करी है, पी ओवेल मलेरिया और वाइवैक्स। अच्छा, वाइवैक्स का यहाँ हो चुका है, रिपीट हो रहा है क्या, क्लोरोक्विन पी, अच्छा ठीक है, रिपीट हो गया ये, ये क्या हो गया, रिपीट हो गया, तो इसको छोड़ देंगे, ये रिपीट हो गया। ट्रीटमेंट अनकॉम्प्लिकेटेड पी मलेरिया, ये ऊपर वाला हो गया, इसको छोड़ देना, ऊपर वाला चल रहा है, ठीक है। देन कॉन्ट्रा इंडिकेशन प्रीमाक्विन की अगर मैं स्पेशली बात करूं तो प्रीमा, जो प्रीमाक्विन है वो इन्फेंट में नहीं दिया जाएगा, जो बच्चे होते हैं छोटे, ठीक है, प्रेग्नेंट वुमेन को नहीं दिया जाएगा। और non G six P D glucose six phosphate dehydrogenase, अगर इस एंजाइम की कमी है, ये बेटा मार्क कर लेंगे, वन मार्क्स क्वेश्चन में आ सकता है कि मलेरिया की दवा इस केस में नहीं दी जाती है, ठीक है। डू टेस्ट इफ अवेलेबल, अगर उसका टेस्ट अवेलेबल है तो मलेरिया पेशेंट के लिए हमेशा एक टेस्ट याला परफॉर्म कराना चाहिए, कहीं उसको इसकी कमी तो नहीं है। Stop primaquine if patient develop dark colour, या पेशाब काली आने लगे, या येलो कंजक्टाइवा, जो कंजक्टाइवा होता है पीला पड़ जाए, ब्लू डिस्कलरेशन ऑफ लिप्स, दवा देने के बाद होंठ ब्लू पड़ जाए, जी मिचलाए, उल्टी आए, पेट में दर्द शुरू हो जाए, रिपोर्ट टू डॉक्टर, तुरंत डॉक्टर को रिपोर्ट करें, मतलब दवा आपको सूट नहीं कर रही है। अब बेटा यूजेस की बात करें तो ऑब्वियसली बात है जितने चार वैरायटी के मलेरिया थे उन सब में काम करेगा ये, ठीक है। उसके अलावा जो हमारा क्लोरोक्विन है वो कहाँ का काम कर सकता है, ठीक है। एक तो फीवर आ गया, डिसअपियरेंस पैरासिट में, ठीक है, patient malaria, ovale, malaria, vivax and falciparum, यानी कि चारों वैरायटी है जो मलेरिया का उसमें काम करेगा। एक्स्ट्रा इंटेस्टाइनल अमीबियासिस में भी काम करेगा ये क्लोरोक्विन है अपना, रूमेटॉइड अर्थराइटिस में भी काम करेगा, डिस्कॉइड ल्यूपस एरिथमेटस में भी काम करेगा, लेप्रा रिएक्शन में भी काम करेगा, फोटोजेनिक रिएक्शन में भी काम करेगा, इन्फेक्शियस मोनोन्यूक्लियोसिस में भी काम करेगा, ठीक है ना। इसी तरह अगर हम क्यूनिन की बात करें तो क्यूनिन मलेरिया में तो काम करेगा करेगा, साथ साथ में myotonia congenita, nocturnal muscle cramp जो रात में हाथ पैरों में दर्द होता है, स्पर्मिसाइडल वेजाइनल क्रीम, ठीक है ना, ये तुम्हारा स्पर्मिसाइडल वेजाइनल स्पर्मिसाइडल, सॉरी इन है ये जुड़ गया ये स्पर्मिसाइडल यानी कि स्पर्म को किल करने के लिए इन वेजाइनल क्रीम, जो वेजाइनल क्रीम लगाई जाती है कॉन्ट्रासेप्शन के तौर पर, और वेरिकोज वीन जो नसें नहीं हाथ पैरों के बाहर से निकल आती हैं, तो उसमें इसका इस्तेमाल होता है। प्रीमाक्वीन का इस्तेमाल करते हैं रिलैप्सिंग मलेरिया और फैल्सीपरम मलेरिया के लिए, ठीक है। कॉन्ट्रा इंडिकेशन बेटा वही है, pregnant women, children less than eight year of age, उस केस में इसका इस्तेमाल थोड़ा सा ध्यान से करेंगे। Previous hypersensitivity to any tetracycline antibiotic, अगर किसी प्रकार की टेट्रासाइक्लिन एंटीबायोटिक के लिए हाइपर सेंसिटिविटी रही है तो ये दवाएं कॉन्ट्रा इंडिकेटेड रहेंगी। बात समझ में आ रही है? यहाँ तीनों को मैंने अलग अलग दे दिया है, आप लोग चाहो तो एक साथ मिक्स करके लिख सकते हो, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है ना। क्लियर है बातें? तो I think ये लेक्चर भी यहाँ खत्म है, ठीक है। छोटे छोटे लेक्चर है और, और डिटेल के लिए मैंने कहा कि हमेशा कहता हूं कि d pharma फर्स्ट ईयर को साथ में रख करके पढ़ाई करें, और जिन लोगों को exit exam देना है प्लस आगे पढ़ाई करनी है बी फार्म एम फार्म के लिए, तो वो लोग तो कंबाइंड स्टडी करें, यानी d pharm में अगर टॉपिक मेरा ये मौजूद है, जैसे मलेरिया मौजूद है, तो उसको वापस से पढ़ें, क्योंकि क्वेश्चन मिक्स करके मर्ज करके क्वेश्चन आ सकता है जो कि फिर टफ हो जाएगा। क्लियर है ना? ठीक है, तो करना क्या है, पीडीएफ का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ये मेरा नंबर है, कोई प्रॉब्लम आती है तो अपनी एप्लीकेशन है, इसका यूज कर सकते हो, अच्छे नंबर आएंगे और ज्यादा, ठीक है ना, पढ़ाई और अच्छी होएगी, ठीक है ना। मात्र ग्यारह सौ रुपए का हमारा कोर्स है पूरे साल के लिए सभी सब्जेक्ट्स का। और सबसे जरूरी चीज जो है वो क्या है, पढ़ना है, रिवाइज करना है। All the best.